congress की यह यात्रा जिसने एक नहीं अनेक मौकों के ऊपर पूरे इस 150 दिन के अपने कालखंड में जितने नफरत और घृणा के बयान थे, जितने नफरत और घृणा के प्रतीक लोग थे, उन सबको साथ में रखकर और पुनः एक बार स्मरण कराया कि जब एक भारत श्रेष्ठ भारत बन रहा है तो वो सारी की सारी प्रवृत्तियाँ जो कि भारत को समय समय के ऊपर बांटने में, समाज के अंदर भिन्न भिन्न प्रकार के विभेद पैदा करने में निरंतर प्रयत्नशील रहती थी और जिसका इस यात्रा का जो मूल उद्देश्य था congress का, वो भारतीय जनता पार्टी या श्री नरेंद्र मोदी जी के विराट व्यक्तित्व से कोई संबंध नहीं था। उन्हें विपक्ष के रूप में अपनी जो हैसियत समाप्त हो रही थी और विपक्ष के कई नेताओं के मन में जो महत्वाकांक्षाएँ उठने लगी थी, चाहे ममता जी हो, चाहे नीतीश कुमार जी हो, चाहे केजरीवाल जी हो, केसीआर जी हो या शरद पवार जी हो, उन सबको हैसियत दिखानी थी कि भाई हम तो इतने सारे राज्यों में हैं, आप कहाँ पर हैं। और इस उद्देश्य में और उसके बाद उन्हें यह प्रयास करना था कि वो सारे के सारे विपक्ष के नेताओं को अपने पक्ष में कर लें, परंतु उसमें भी ये पूरी तरीके से असफल रहे, क्योंकि किसी भी बड़े विपक्षी नेता ने या किसी भी बड़े दल ने उनका साथ आने से इनकार कर दिया। अब मैं सिर्फ यह कहना चाहूँगा कि congress यदि भारत जोड़ो की बात करती है तो इससे बड़ी विडंबना नहीं हो सकती। और ये तथाकथित सेकुलर दल, विपक्षी दल, इनकी पूरी नीति क्या रही? congress और उनकी जितनी ऑफशूट पार्टियाँ हैं, इन सब की भारत के बारे में क्या नीति रही कि बाटे आँगन और गलियारे, बाटे मंदिर और गुरुद्वारे, बाटी एक बाटे गली मोहल्ले सारे, गांव-गांव में खेत खेत में जात पात की म्याद बांट दी, तुमने एक vote की खातिर देश की हर बुनियाद बांट दी।